जैपूर से खबर जन घूम्तु जाती उत्थान नियास की घूम्तु तिर्थ योजना के अंतरगत दो दिन पुरोव हरिद्वार और रिशी केश की धार्मिक यात्रा परगे 110 यात्रियों का दलहनमान जन्मोटसव परमंगलवार को सैकुशल लोटाया अंगबामबा बाडिस्ती तादर्श विद्या मंदिर में सभी यात्रियों का स्वागत किया गया गुम्तु जाती कारेकरम जैपुर मानगर सियोजक राकेश कुमार शर्मा ने अपने पूरी टीम के साथ यात्रियों का भिनंदन किया विश्राम और अलपहार के बाद यात्रियों ने अन्या लोगों के समक्ष तिर्थ यात्रा के नुबह बांटे अंजली मदू और तनों ने का कि वो पहली बार यात्रा गई थी राष्टिया स्वेम सेवक ने बताया कि बहुती अच्छी व्यवस्ता थी यह जो गुमंतु समाज है अगर इनका इत्यास अपन देखेंगे तो इनका गुरवसाली इत्यास राह है भारत माता के लिए सनातन धरम के लिए रास्टर के लिए लोग यह तत्पर रहे हैं इन्होंने अपने जान की परवा के बिना इन्होंने रास्टर कारी किया है परन्तु काला अंतर में अंग्रेजों ने जब इनको 1877 की गरांती में इनका योगदान देखा तो इन्होंने 1871 के अंदर इन पे एक एक लागू कर दिया गया जिसमें इनको अपरादी गोशित कर दिया गया दुर्भागे की बात देखिए जिसे कौम ने सवतनतरता संग्राम के अंदर अंदोलन के अंदर भाग लिया देश धरम की रक्षा के लिए काम किया उनको अपरादी गोशित कर दिया गुनी सो सेन्तारीश में भारत आजाद हुआ आजाद होने के बाद में गुनी सो बावन में इन पे जो एक लागू था उसको सरकार ने निरस्त किया गया आज देश को आजाद हुए 75 साल से ज़्यादा होगे परन तो दूरभागे की बात है आज भी जो वीरिस कौम है सक्तिसाली कौम है बहादूर कौम है सनातन पे कुर्बान होने वाड़ी कौम है जिन्होंने अपना धरम नहीं बदला आज भी ये लोग दर-दर की ठोकरे खा कारी है परन्तु राष्टिय स्वेम सेवक संग ने एक गतिविदी के रूप में घुमन्तु कारिया शुरू किया है जिसमें हम इन बस्तियों के बच्चों को पढ़ाने के लिए बासंजकार के इंदर इन्हें बस्तियों के लोगों के पास है इतना सामर्थ नहीं होता कि य इसके लिए हम आरोगे मित्र बनाते हैं वहां पे इनको दवाईयां उपलब्द कराते हैं यह द्रम संसकार से जुड़े रहे इसके लिए हवन क्या काम करते हैं और अभी हमने एक और योजना सुरू किये गुमन्तु तीरत योजना इस योजना के अंदर हम इनको तीर्था एक सो आठ गुमन्तु गए थे जो आज यात्रा करके यहां पदा रहे हैं मैं राकेश कुमार सेयों जैक गुमन्तु कारिये जैपुर महानगर परन्तु जातियों में हमेशा सोशन हुआ है कभी उनको बढ़ावा नहीं दिया गया परन्तु आरेसस के दुआरा हम सभी को हम सभी को तीर्थिस्तानों पर घूमने का मोगा मिला और तीर्थिस्तानों के दर्शन बहुत अच्छी तरह करवाई नाश्ता सुवीधाय सब करवाई और सबसे बड़ी बात यह कि निशुलक अच्छी यात्रा और सबसे बड़ीया फ्री में खाने के ववस्ता सोने के नहीं कभी गए हैं लेकिन कभी तीर ती स्थानों पर नहीं गए और 108 को लेकर RSS वालों ने बहुत आगे तक सफर लंबा तै किया गंगाजी की मंगल आरती जो बहुत कम लोगों को वेखने को मिलती है इसलिए हम बहुत सौभाग की शाली है कि RSS वारा हमें इतनी अच्छी प्रायरिटी दिये बहुत बहुत धन्यवाद RSS की तरफ से परदान मंतरी निरंदर मोदी ने एक बार फिर से का कि देश में आरक्षन कभी खत्म नहीं होगा उन्होंने राजस्तान के उनियाराटों के स्वाइमादरपूर में का कि कॉंग्रेस पार्टी की सोच हमेशा से तुष्टी करन की राजनीती की रही है वो दली तादिवासियों को मिले आरक्षन को कम करके मुसलमानों को देना चाहती है साल 2004 में कॉंग्रेस ने सबसे पहले आंधर प्रदेश में सीएष्टी के आरक्षन में कमी करके मुसलमानों को रिजिर्वेशन देने की कोशिश की गई ये एक पाइलेट प्रोजेक्ट था जिसके बाद पुरे देश में लागू करने की प्लानिंग की गई थी तिमरी से कबर जा लोकसभा छेतर में जोदपुर के बहुजन समाज पाइटी परतियाश्री मंजू मेगवाल ने लोहावट विदान सबा छेतर के दरजनों गावों में तुफानी दोरा करते हुए मदाताओं से सीधे जन संपर करके मदान करने की अपील की उन्होंने मदाताओं को बताया कि इस लोक्तिंत्री के मोचसों में बढ़ चड़ कर मदान करना है भीलवड़ा से कबर जा मुक्यमंत्री भजनलाल शर्मा और उप मुक्यमंत्री दियाकुमारी 24 अप्रेल को लग लग भीलवड़ा आएंगे इस दोरान मुक्यमंत्री कारेकरताओं की बैठक लेंगे वहीं उप मुक्यमंत्री दियाकुमारी रोड़ शो करेगी सीम शर्मा दोफेर डेड़ बजे हलिकोप्टर से पुलीस लाइन हलिपेड पर उतरेंगे यहां से दोफेर एक पैंथीस पर हेलिकोप्टर से रवाना होकर एक चारीस पर वो भाजपाजी लाकारले में कारेकरताओं से बैठक लेंगे जलावार से खबर जहां पीपादाम पर संत शिरोमेंडी पीपाजी माराज की जहनती मोचसों में सोंवार कुपस्तित सादू संतों ने पीपाजी माराज की पीपादाम में संत जंकारेश्वर त्यागी जी मारेज के सानीद्य में पूजा अर्चना कर भक्तमाला का परवन करने से भक्तों में खूब आनद उठाया। नगरपाली का अध्यक्ष मनेश पुरूईत वैपुरोवे मले सौंग सिंग भाटी नगरपार्श दिनिश व्यास और भारी संख्या में कारे करता मुझूद रहे। चानपुर से खबर जांट ट्रक में सबजी बरकर उसकी याड में तसकरी करके डूडा ले जा रहे। एक तीनों तसकरों को चानपर पुलीस और स्वाइट सर्विलांस टीम ने चेकिंग के दौरान पकड़ लिया। की आड़ में नसीले पुदार्तों की तसकरी करते हैं इसमें अब्दुलवारी पुर्फ रह्मान का विस्तरित अपरादी की धिया से चोदर दिन दोजाग चोविस को अवयद सराप के पेटियों से भरी गाड़ी चेकिंग के दौरान पकड़ी गई थी। वह भी इसी नेटवर्क का हिस्सा था। सिगर ही नेटवर्क में सामिल सभी व्यक्तियों को किरफ़तार किया जाएगा। बिलवडा से खबर जहां सूचना के अंदर पर हनुमान जैन्थी पर विक्रम दादीच ने बताया कि रक्तदान मादान का भियान में रक्त आरपन उत्सव का शुभारम हुआ। जिसमें विश्णु शर्मा, डॉक्टर जेपी गर्ग, सुरिंदर शिंपा, मज्जु शिंपा, जिलास्वी पाइसकौन, आरू नामाने दीप और जलित करमदाता को संकल्प दिलाया। में बीलवड़ा में अनमान जेन्थी पर साल चेतर मा की पूर्णी मातिती को मनाई जा रही है, भगवान हनमान की उपासना की जा रही है और माना जाता है कि इस दिन से सभी बक्त हनमान जी की वीदी विधान से पूजा करते हैं, उनकी मनोकामना पुरुन होती है और जीव बनने जा रहे हैं जो भक्तों के लिए हित कारी है। के धनारी स्थीत हनमान जी मंदिर में दर्शनार्थ कर एक विश्यस कारे करम में भाग लेने जा रहे थे। किशनगज से खबर जा नहर पानी की मांग को लेकर अंदोलन कर रहे नहरी नहरों की पानी किसान संगर्श स्मीती के लोगों ने एक उप तसील काराले में पहुंचकर लोग सबा चुनाओं में बहिशकार का ग्यापन सौपा, नहरी पानी संगर्श स्मीती के पवन अगर कि नारगड छेत्र की 6 ग्राम पंचायतों में भूजल स्तर काफी नीचे चला गया, इस छेत्र में कोई बड़ी योजना लागू करने के लिए सिंचाई विबाग के दिकारियों ने नकरात्मक रिपोर्ट उचे दिकारियों को भेजी, जिसे किसानों में रोश है मैं भूनेज जिन्दल व्यापारी नारगड आज 6 गाहों के लोगों की पाने की समख्षा को देखते हुए व्यापार संगने सभी किसानों का समर्तन करते हुए आगामी चुनाओं में, लोकसवा चुनाओं में, वोटों के बैसकार का निढ़ने लिया है सभी व्यापारी एक जूट है, सभी व्यापारों ने मिलकर के आज, मान्य मुख्य मंत्री के नाम तशिल्दार अपको ग्यापन सोपा है और निर्वाचे नादिगारी के नाम, तो यह तैय है कि आने वाले 27 तारिक को जो लोकसवा चुनाओं होंगे, उसमें नहारगड की व्यापारी मद्दान नहीं करेंगे क्योंकि जो पानी की समश्च्चा है वो विक्राल है और किसन भाईयों के साथ प्याबर एक अदम से कदम मिला करके चलेंगे मैं पहुन नागर, ग्राम पंच्या इतना अरगड, आज हमने लोकसवा चुनाओं के संदर्व में सरकार को ग्यापन दिया है जिसमें की हमारी लगातार जो सरकार से मांग चल रही है, कि हमारे छेत्र को सिचाई परियोजनाओं से जोड़ा जाए जिससे की इस सिचाई में पीने की वह भूमी को सिचाई के लिए जल उपलब्द हो सके लेकिन सरकार अभी हमारी समांग को गंबीरतार से नहीं ले रही है अगर सरकार या सरकार का कोई भी जन पड़ती नी दी जलसन साधन मंत्री या मुक्य सचीव जहां तक हमें लिकित आस्वासन नहीं देता है हम वहां तक ये हमारी जो लोगसभा चुनाओ बहिसकार की मांग है वो लगातार जारी रहेगी नाम कुलदीब नागर ग्राम नारगर हमारे सेत्र में लगातार बूजल नीचे गिरता जा रहा है पानी की बहुत बहेंकर विकट सिश्तिती सामने आ रही है इसको देखते हुए सरकार यहां पर नहरी, सिचाई, पीने की पानी की विवस्ता में ध्यान थोड़ा कम नजर आ रहा है इसलिए आज हमने सब किसानों ने यहां नारगर तेशिल पर ग्याबन दिया और आसवासन लिया उनसे कि जब तक कोई संसाजन मंतरी कोई टोस आसवासन नहीं देता है तब तक हम चुनाओं का बैशकार जारी रखेंगे और निरंतर इसको आगे लेकर जाएंगे और गली गली गाओं गाओं गूम कर जलावार से कबर जंजीले में चोमेला कस्बे में अनमान उत्जन मोचो पर हिंदू संक्टनों द्वरा कस्बे में विशाल शोबायात्रा निकाली गई शोबायात्रा कस्बे में हनमान मंदिर से शुरू हुई जो कस्बे के मुक्य जंडा चोक होकर कुंडला रोड बजार से होकर हनमान मंदिर पहुंची जांशोबायात्रा का समापन हुआ बवेशोबायात्र में भारी संख्या में शर्दालों ने हिस्सा लिया